वेरी गुड मॉर्निंग सुप्रवीण आप लोगों के साथ है। SBI CLERK का टोटल रजिस्ट्रेशन कितना हुआ है ये मैं डायरेक्टली स्क्रीन पे भी ले जाकर आपको बताऊँगा और मैं लाइव आप लोगों को बताने वाला हूँ। आज सेवंथ ऑफ दिसंबर को मैं ये वीडियो आप लोगों के सामने अपलोड कर रहा हूँ, ये वीडियो बना रहा हूँ और SBI CLERK में आप देख लो कि क्या कफ टफ आपका कंपटीशन है और आपका क्या स्पेस बनता है इस फाइनल रजिस्ट्रेशन के बाद, क्योंकि आज सेवंथ ऑफ अक्टूबर का मॉर्निंग का टाइम है और टाइम में मैं आप लोगों को बता दूँगा, ये एग्जैक्टली जो अभी मैं आपको बता रहा हूँ साढ़े सात बज रहा है, सेवन थर्टी ए एम। और इस सेवन थर्टी ए एम में अब तक टोटल रजिस्ट्रेशन कितना हो गया है और आप ये समझो कि आज सात तारीख को लगभग शाम तक और टोटल रजिस्ट्रेशन कितना हो जाएगा, कितना टफ आपका कंपटीशन होने वाला और आप कैसे यहाँ पर सरवाइव करोगे, क्योंकि जो पीओ के लिए अप्लाई कर रहा हो या पीओ या क्लर्क, इन सभी के लिए अगर कोई अप्लाई कर रहा है SBI में वो फॉर्म फिल करेगा ही करेगा। डैम श्योर रहो कि वो क्लरिकल हो या पीओ हो, फॉर्म फिल करेगा। और आज देखो आपके सामने मैंने मॉर्निंग में रजिस्ट्रेशन करा है और ये मैं आपको बता रहा हूँ कि लगभग 12 लाख कैंडिडेट अब तक अप्लाई कर चुके हैं। और यही नहीं, मैं डायरेक्टली स्क्रीन पे ले चलता हूँ। साढ़े सात बजे का टाइमिंग है, मैंने रजिस्ट्रेशन करा, आप लोगों के सामने है कि अब तक 12 लाख लगभग कैंडिडेट अप्लाई कर चुके हैं। रिकॉर्ड है ये कि SBI में 12 लाख कैंडिडेट अप्लाई कर रहा है। आप ये समझो कि प्री कितना टफ होने वाला है। इसीलिए माय डियर फ्रेंड्स, अप्लाई करो, बिल्कुल करो, लेकिन प्रिपेयर कितना हो रहे हो ये इंपॉर्टेंट है। और ये तो अभी मॉर्निंग का आंकड़ा है आपके सामने, जब आप इवनिंग में देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि अब तक टोटल रजिस्ट्रेशन कितना हो गया है। दो दिन पहले, दो दिन पहले जो ये रजिस्ट्रेशन था ये आपका लगभग 9 लाख के आसपास था और ठीक दो दिन के बाद देखो लगभग 3 लाख रजिस्ट्रेशन, क्योंकि ऑलमोस्ट जो कैंडिडेट रुक जाते हैं और वो ये देखते हैं कि मुझे बाद में ही अप्लाई करना, और वो लिटरली बाद में अप्लाई करते हैं। And you have seen the total registration in the SBI clerical 2023-24। ठीक है, हालाँकि इस चीज पे हम लोग एक बार इवनिंग में भी देख लेंगे कि टोटल अब तक रजिस्ट्रेशन कितना हुआ है, लेकिन ये मुझे आप कमेंट करके बताओ कि आप कौन से स्टेट से फिल किए हो, क्या आपका प्रीफरेंस जो है वो लैंग्वेज को देख के हुआ है या वैकेंसी को देख के हुआ है। ठीक है, सबसे पहला मुद्दा ये होना चाहिए कि मैं अपना बेरोजगारी कैसे हटा लूँ। किसी भी स्टेट से आप अप्लाई करो, आपका रोजगार आपको मिलना चाहिए। फिर हम लोग आगे देखेंगे कि आगे क्या होगा, कब ट्रांसफर होगा और क्या होगा, लेकिन इन चीजों को भी पॉइंट में रखना चाहिए। बट पहले आपको अपना रोजगार, फिर आएँगे अपने रजिस्ट्रेशन पे हम लोग इवनिंग में बात करेंगे जब हमारा टोटल रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होगा।
इसके लिए आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना, चाहे यूट्यूब पर बताओ या फिर Facebook पे या Instagram पे, मैं डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को सारा लिंक प्रोवाइड कर रहा हूं।